स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी Times Of Knowledge फैमिली में। दोस्तों जैसा कि एसएससी ने थोड़े दिन पहले एक नोटिस जारी किया था जिसमें यह कहा था कि जो भी आपकी अपकमिंग एग्जाम है ना, जो भी अभी एग्जाम होने वाली है, जो पेंडिंग रह गई थी लॉकडाउन की वजह से, उन सभी एग्जाम के लिए आपको गाइडलाइंस दी थी कि इस तरह से आपको सारी चीज़ें प्रॉपरली आनी है और सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी दिया है कि वो भी भर के रखना है आपको और आप सभी को एग्जाम देने दिया जाएगा और प्रॉपर अरेंजमेंट्स होंगे आपकी सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट गाइडलाइंस को लेकर। ठीक है, ये चीज़ उन्होंने भेजी थी। उसमें एक पैराग्राफ था आपके सामने, आपने अगर ये सात नंबर का पॉइंट आपने देखा होगा, सेवेंथ पॉइंट जो यहाँ पर आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये जो था टेम्परेचर को लेकर आपके, तो उसमें ये कहा था कि जो भी कैंडिडेट है जिनको कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव डिक्लेरेशन दिया था या फिर आपको फीवर है, ठीक है, कफ है एक्सेट्रा, मतलब आप बीमार हैं और आपका टेम्परेचर ऑब्वियसली बीमार है तो ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो कई लोग ऐसा ज़रूरी नहीं है, लाखों बच्चे एग्जाम देते हैं कि आप पॉजिटिव कोरोना वाले ही आके एग्जाम दे रहे हैं या फिर आप बीमार हैं तो ऑब्वियसली टेम्परेचर तो बढ़ना ही है। ये जो एकदम उन्होंने जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो लिख दिया आपके सामने, तो काफ़ी परेशानी थी, मतलब आप एग्जाम ही नहीं देने दिया जाएगा अगर इससे ज़्यादा होता तो। ये इस लाइन यहाँ पर ये चीज़ लिख दी थी, तो काफ़ी इस चीज़ों में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती थी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है आप उस टाइम स्वस्थ हो और आप एग्जाम देने जा पा रहे हो, हो सकता है बाई चांस मेहनत पूरी की हो पर बीमार हो गए हो। तो इस चीज़ में जो था, तो थर्मोगन पे उन्होंने जो यूज़ किया था, उन्होंने बोला था अगर 99.40 डिग्री फ़ारेनहाइट आपका जब टेम्परेचर आ जाता है उसमें, या फिर 37.3 डिग्री सेल्सियस आ जाता है, इससे ज़्यादा आ जाता है, तो आपको नहीं देने दिया जाएगा एग्ज़ाम। तो काफ़ी बच्चों ने मेल भी किए, आप लोग, आप में से कई लोगों ने मेल किए, हमने खुद ने भी किए काफ़ी, क्योंकि ये चीज़ गलत थी, ठीक है, हमने यहाँ चीज़ ये नोटिस की थी, तो जब गलत थी एसएससी की तरफ से, तो अब रिस्पॉन्स में एसएससी ने आपको उसका जवाब दिया है। अब जवाब ये दिया है कि देखिए, जवाब बिल्कुल आपके फेवर में ही, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। उन्होंने ये आपके सामने जवाब दिया है कि आपको अगर ऐसा कंडीशन आ जाती है तो आपको एग्ज़ाम ज़रूर देने दिया जाएगा, मतलब आपको वहाँ से हटाया नहीं जाएगा, आपको एग्ज़ाम देने दिया जाएगा जिस तरह से और अभी एग्ज़ाम्स हुई थी ना बीच में बाकी, तो वहाँ पर भी यही अरेंजमेंट दिया था। अरेंजमेंट क्या था उसमें? अरेंजमेंट ये था कि आपको सेपरेट और आइसोलेटेड सिटिंग अरेंजमेंट किया जाएगा, यानी आप उन बच्चों से अलग बैठेंगे और सेपरेट आइसोलेटेड फॉर्म में रहेंगे आपको बिल्कुल, और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पर आपको एग्जाम देने दिया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी। क्यों? क्योंकि कई लोग हो सकता है कि बीमार होंगे और एग्जाम देंगे, क्योंकि मेहनत कर रहे हो यार आप, साल भर, दो साल, तीन साल मेहनत ही मेहनत कर रहे हैं, तो इस चीज़ की वजह से कि मेरा टेम्परेचर 37 से 40 डिग्री हो गया और मैं एग्जाम नहीं देने पा रहा हूँ, तो ये कितना बड़ा प्रॉब्लम तो ब्लंडर था दोस्त। तो समझिए इस चीज़ को, अब एसएससी ने क्लियर कर दिया है, तो आप बेफिक्र रहिए अगर ऐसा भी होता है तो, ठीक है। और आपका ही जवाब का रिस्पॉन्स आया ये, मतलब क्वेश्चन का रिस्पॉन्स आया है ये। अगर ये चीज़ अगर हम रेज नहीं करते, आवाज़ नहीं पहुंचाते हैं कहीं पे भी किसी, किसी भी प्लेटफॉर्म के थ्रू, तो ये चीज़ें नहीं पॉसिबल हो पाती हैं। और या फिर कहीं और प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो रिस्पॉन्स में आती है जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं कि कहीं और प्रॉब्लम इस तरह से क्रिएट हो रही है तो वो भी सही कर लेते हैं। तो दोनों तरीके से ऑप्शन है। तो आप लोगों को आपकी आवाज़ उठानी है तो आप लोग उठाते रहेंगे, उन तक पहुंचनी चाहिए कैसे भी करके, कहीं ना कहीं डिस्कशन होता है उस चीज़ को लेकर अगर मास में पूरा अपील होती है तो ठीक है। तो ये चीज़ आपका हक है तो आपको करते रहना है। फिलहाल अब ये चीज़ अगर होती है तो बेफिक्र रहिए। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म तो सिंपल सा है, वो भर के ले जाना है, बाकी डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, एडमिट कार्ड पे आ जाएंगे सारे ऑप्शंस। तो ठीक है, अच्छे से तैयारी करते रहिए। अब एग्जाम्स अगर होती हैं, जब भी आपकी जो सी भी डेट आती है आपको मिलती है तो आप उस डेट पर अच्छे से एग्जाम देने चाहिए बेफिक्र होके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर नए अपडेट के साथ इसी जगह पर आपकी अपनी फैमिली में। जब तक के लिए चलता हूँ, विदा लेता हूँ। ऐसे मेहनत करते रहिए और अपनी सेहत का ध्यान रखिए। मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।